कल मैंने ईडी के कारनामों का और ईडी कैसे जबरन गन पॉइंट पे प्रताड़ित करके, मारपीट करके, कान के पर्दे फाड़ के बयान ले रही है, इसकी सिलसिलेवार डिटेल आपके सामने रखी थी। आज जो मैं खुलासा करने जा रहा हूं वो बहुत चौंकाने वाला है और पूरी तरीके से साबित हो जाएगा कि ईडी वास्तव में झूठे, बेबुनियाद, बिना सिर पैर के केस बनाने पे लगी हुई है। कोई तथ्य नहीं, कोई प्रमाण नहीं, कोई बयान नहीं, झूठे केस बनाओ, झूठे केस दर्ज करो। पिछले कई दिनों से बार-बार मीडिया में ईडी के माध्यम से मेरा नाम लिया जाता है। मैं बड़ा परेशान था, कई रात सो नहीं पाया, पूरा जीवन ईमानदारी से बिताया, पूरी ईमानदारी से, 100% ईमानदारी से अपना जीवन बिताता हूं। मैं बड़ा परेशान हुआ कि जिस आबकारी नीति से मेरा कोई लेना देना नहीं, उसमें ईडी बार-बार मेरा नाम क्यों ले रही है? अखबारों में, मीडिया में, टीवी चैनल पे खबरें क्यों प्लांट की जा रही हैं? जब खबर चली मीडिया में, मैंने जानकारी ली तो पता चला ईडी की चार्जशीट में मेरा नाम है। मैंने चार्जशीट खोजी, चार्जशीट में क्या लिखा है वो मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं। ये ईडी की चार्जशीट है, ईडी की चार्जशीट। इस चार्जशीट में कहा गया है कि 1/10/2022 को दिनेश अरोड़ा ने यह बताया कि अमित अरोड़ा की एक दुकान का ट्रांसफर, अमित अरोड़ा की एक दुकान का, शराब की दुकान का ट्रांसफर Sanjay Singh के डायरेक्शन पर मनीष सिसोदिया ने किया। अब पहला सवाल होता है कि Sanjay Singh कौन होते हैं डायरेक्शन देने वाले? लेकिन इस स्टेटमेंट में लिखा गया, इस चार्जशीट में लिखा गया कि दिनेश अरोड़ा ने ऐसा बताया कि अमित अरोड़ा की शराब की दुकान Sanjay Singh के डायरेक्शन पर मनीष सिसोदिया ने ट्रांसफर की। इसका आबकारी नीति से कोई लेना देना नहीं, मैं आपको फिर क्लियर कर दूं। इस अमित, अमित अरोड़ा की कोई शराब की दुकान है जिसके ट्रांसफर करने की बात कही जा रही है। यह लीकर पॉलिसी के पहले का मामला बताया जा रहा है, इसको ध्यान से समझिएगा। यह कौन कह रहा है? ईडी कह रहा है। कहां कह रहा है? अपनी चार्जशीट में कह रहा है। कब कह रहा है? 6 जनवरी को। 6 जनवरी को, यह तारीख याद रखिएगा, 6 जनवरी को जब ईडी अपनी चार्जशीट दाखिल करता है तो उस चार्जशीट में मेरा नाम लिखता है कि मेरे डायरेक्शन पर मनीष सिसोदिया ने अमित अरोड़ा की शराब की दुकान ट्रांसफर की। अब आगे ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा और एक-एक कागजात पढ़िएगा कि किस तरीके से एक फर्जी, एक झूठी चार्जशीट, क्योंकि मैं अडानी के महाघोटाले के खिलाफ बोल रहा हूं, क्योंकि मैं नरेंद्र मोदी सरकार के भ्रष्टाचार के खिलाफ बोल रहा हूं, इसलिए कैसे ये झूठा मामला बनाया गया। अब दिनेश अरोड़ा का स्टेटमेंट दिखाता हूं आपको। यह है दिनेश अरोड़ा का स्टेटमेंट जो ईडी ने दर्ज किया। यह चार्जशीट है 6 जनवरी वाली और ये दिनेश अरोड़ा का स्टेटमेंट है। इस स्टेटमेंट में यह कहा जा रहा है कि एक्साइज कमिश्नर राहुल सिंह ने रूटीन वे में अमित अरोड़ा की दुकान का ट्रांसफर किया। इसमें Sanjay Singh के नाम का कहीं कोई दूर दूर तक जिक्र नहीं। ईडी ने खुद जो 50 में बयान लिया दिनेश अरोड़ा का, उसमें Sanjay Singh के नाम का कहीं कोई जिक्र नहीं। यह भी आपको उपलब्ध करा दूंगा। यह कब लिया गया? यह लिया गया 1/10/2022, जो चार्जशीट में डेट लिखी है वही डेट ईडी के द्वारा दर्ज किए गए बयान में लिखी है। अब और मजेदार बात आपको बताता हूं, देखिए कैसे झूठे मामले बना रहे हैं। अब न्यायालय के समक्ष जो सबसे तथ्यपूर्ण और सच्चा बयान माना जाता है, न्यायालय के समक्ष दिनेश अरोड़ा ने जो बयान दिया 164 का बयान, वो 164 का बयान क्या कहता है?
वो एक का बयान कहता है कि अमित अरोड़ा ने दिनेश अरोड़ा से जब ये ट्रांसफर की बात करी तो दिनेश अरोड़ा लिख रहा है कि मैंने इस बारे में ना डिप्टी सीएम से बात करी ना Sanjay Singh से। ये देखिए, ये माननीय न्यायाधीश के सामने दिया गया दिनेश अरोड़ा का बयान है। दिनेश अरोड़ा कह रहा है कि मैंने इस बारे में ना डिप्टी सीएम से बात करी ना Sanjay Singh से। आपके लीडर्स मेरे नॉलेज में लीकर कंजम्पशन के अगेंस्ट हैं, ये जोड़ रहा है। आपके नेता मेरी जानकारी के हिसाब से ली, लीकर कंजम्पशन के अगेंस्ट हैं, ना डिप्टी सीएम पीते हैं ना Sanjay Singh. ये बयान पढ़िए आप, इसकी कॉपी मैं आपको दूंगा अभी। देखिए कैसे झूठे केस बनाए। आगे लिख रहा है अमित अरोड़ा, इसको कह रहा है कि नए एक्साइज कमिश्नर आए हैं राहुल सिंह, राहुल सिंह को इस सीट पर मैं लेकर आया हूं, अमित अरोड़ा कह रहा है। और इसने अमित अरोड़ा ने राहुल सिंह से इनकी मुलाकात कराई, दिनेश अरोड़ा की, और फिर इसमें आगे तारीख दी हुई है। यह कह रहा है कि जब ये मुझे इंसिस्ट करने लगा कि आप डिप्टी सीएम से बात करिए, तो मैंने डिप्टी सीएम से कहा, तो डिप्टी सीएम ने कहा मैं देखता हूं, और 22-23 मार्च को राहुल सिंह का फोन आया कि आपका ट्रांसफर लेटर रूटीन वे में अप्रूव हो गया है। आपका ट्रांसफर लेटर रूटीन वे में, यानी कि पूरी प्रक्रिया का पालन करते हुए अप्रूव हो गया है।